दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। और आज की वीडियो में चर्चा करेंगे 29 दिसंबर 2019 का जो library science का पेपर हुआ था, उसका जो डिस्कशन चल रहा था उसके पार्ट फोर के ऊपर चर्चा करेंगे। इसके पीछे के जो तीन पार्ट है उनका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में या कमेंट सेक्शन के अंदर मिल जाएगा। समय अभाव की वजह से क्लासेज कंटिन्यू नहीं हो पा रही हैं, जल्दी आपके लिए लाइव क्लासेज और इस सीरीज को कंटिन्यू करने की भरपूर कोशिश की जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज की क्लास। और आज की क्लास का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो अपन चर्चा करते हैं। सबसे पहले सारे के सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं और ये सीरीज़ बेसिकली इसलिए चलाई गई थी कि जो भी क्वेश्चन बने हैं अब तक थर्ड ग्रेड के लायक, उनसे रिलेटेड और कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं, किन किन क्वेश्चंस में स्टूडेंट के डाउट होते हैं, उन सबको ध्यान में रखे हुए क्लासें बनाई गई थी। तो चर्चा करते हैं। क्वेश्चन रखा है आपके सामने, पहला है भारत का पेटेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम कहाँ पर स्थित है। सो भारत का जो पेटेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम कहाँ पर स्थित है, तो इसके ऊपर चर्चा करते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाता है, वो हो जाता है नागपुर के अंदर स्थित है। ये क्वेश्चन अपना 29 दिसंबर 2019 के एग्जाम में पूछा गया। अब देखो अपने सिलेबस के अंदर बात करें तो सिलेबस के अंदर आपका दे रखा है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी की बात की जाए तो वहाँ से आपसे चार मुख्य चीज़ें पूछी जा सकती है, copyright, patent, trademark, copyright, patent, trademark और सेंसरशिप। ये सारी की सारी चीज़ें क्या एग्जाम के अंदर पूछी जा सकती हैं। तो क्वेश्चन का राइट आंसर तो आपका हो गया नागपुर, और यहाँ से आपको एक या दो क्वेश्चन डेफिनेटली मिलेंगे। अब जो पेटेंट के ऊपर और कौन-कौन से क्वेश्चन बनते हैं उनके ऊपर चर्चा करते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन अब बन गया पेटेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम नागपुर के अंदर है और कब बनाया गया था, 1980 के अंदर इसको बनाया गया। इसके बाद में जो क्वेश्चन बनते हैं वो क्वेश्चन बनते हैं इनके जो एक्ट हैं, जो कानून है, जो लॉ हैं, इनके ऊपर क्वेश्चन बनते हैं। तो सबसे पहला जो बौद्धिक संपदा के ऊपर जो कानून बनाया गया था देश में वो बना था 1856 में बनाया गया था। और ये जो कानून था इसका जो नाम था, नाम था protection of inventions. In protection of invention नाम था। और ये जो आधारित था ये आधारित था ब्रिटिश पेटेंट लॉ अठारह सौ बावन के ऊपर ये आधारित था। तो नाम रखा गया था प्रोटेक्शन ऑफ इन्वेंशन 1856 में और अठारह सौ बावन के ब्रिटिश पेटेंट लॉ पर आधारित था। उसके बाद में तकरीबन छः साल के बाद में एक और एक लाया गया था जिसका नाम रखा गया था the patent and design protection act. क्या नाम रखा गया था? Protection and design protection act इसका नाम रखा गया था। उसके बाद में जो 9 साल बाद में जो चीज़ लाई गई वो लाई गई द प्रोटेक्शन ऑफ इन्वेंशन, और 1988 में रखा गया इन्वेंशन एंड डिजाइन एक्ट। ये मैं क्यों रख रहा हूँ, ये क्वेश्चन क्या होता है कि अगर एग्जामिनर क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दे, थोड़ा सा टफ डालने की कोशिश करेगा तो ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में डाल सकता है। ये तो सारे के सारे बेसिक क्वेश्चन थे, और अब इन सब में से जो सबसे इंपॉर्टेंट है ना, इन चारों की बात कर रहा हूँ मैं भी, तो इनमें से 1856 वाला सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और सबसे अधिक बार ये पूछा गया है। उसके बाद में जो बात करेंगे, इसके बाद आता है 1911 का। 1911 में बना था the Indian patent and design act.
अगर एग्जामिनर क्वेश्चन एग्जाम में देवे कि the Indian patent and design act देवे तो आपको 1911 ही करके आना है। तो देखो नाम से क्वेश्चन पूछेगा, आपको एग्जाम में कंफ्यूज कर सकता है एग्जामिनर, तो आपको ध्यान रखना है, सीधा सीधा जैसा नाम दे रखा है वैसा इसको रट लेना है। तो बात हो जाती है the Indian patent and design act exam ने देवे तो आपको क्या करके आना, 1911 वाला करके आना है। उसके बाद में क्या हुआ, इसमें संशोधन करने के लिए यानी स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद में कई कमेटियां बिठाई गई और उसके बाद में सदन के अंदर 21 सितंबर 1965 को विधेयक प्रस्तुत किया गया पेटेंट के ऊपर, और पेटेंट जो पेटेंट एक्ट बनाया गया वो था पेटेंट एक्ट 1970। तो इसका नाम था पेटेंट एक्ट 1970 और ये लागू हुआ 20 अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर से इसको लागू किया गया था। यानी पेटेंट एक्ट 1970 की बात करें तो ये लागू किया गया 20 अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर को। देखो जो भी लेक्ट, जो भी एक्ट होते हैं, जो भी कानून होते हैं, वो अब जो बनने के पहले से भी लागू किए जा सकते हैं और बनने के बाद से भी उनको लागू किया जा सकता है। तो ये आपको याद रखना है। इसके बाद में बात करेंगे जब ये अपना बन गया 20 अप्रैल उन्नीस सौ बहत्तर को, नाम था पेटेंट एक्ट 1970, और इसके अंदर आपको याद रखना है अगर सीधा सीधा पेटेंट एक्ट पूछे तो 1970, तो ये तो आपको याद रखना उन्नीस सौ बहत्तर में लागू हुआ था। और अगर एग्जामिनर एग्जाम में देवे तो Indian patent and design act की बात देवे तो आपको याद रखना 1911 के अंदर ये बना था। इसके बाद में संशोधनों की बात की जाए तो संशोधन के अंदर इसके अंदर जो पहला संशोधन किया गया था वो किया गया था, पहली बार किया गया था, उसको आपको याद रखना है 26 मार्च 1999 को। 26 मार्च 1999 को इसके अंदर संशोधन किया गया था और इसको लागू के इन संशोधनों को जो लागू किया गया था वो लागू किया गया था 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे से। यानी ये जो 26 मार्च 1999 को जो संशोधन हुए थे इनको लागू किया गया था 1 जनवरी उन्नीस सौ पचानवे, यानी लगभग चार साल पीछे से इसको लागू किया गया था। उसके बाद में 2002 के अंदर इसके अंदर संशोधन हुआ और 2002 वाला जो संशोधन हुआ था वो प्रभावी हुआ था 20 मई 2003 से। तो ये मुख्य मुख्य संशोधन है और मुख्य मुख्य मतलब इस तरह से इनके अंदर सीधे सीधे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो ये आपको पेटेंट के अंदर याद रखना है। फिर पेटेंट की जो समयावधि याद रखना है तो पेटेंट फाइल करने से 20 साल तक इसकी क्या रहती है, समयावधि रहती है। इसके बाद में जो इम्पोर्टेंट नागपुर से क्वेश्चन अपना, जैसे नागपुर से अपना क्वेश्चन आ चुका है कि patent information system, patent information system से इस बार जो क्वेश्चन बन सकता है वो ये बन सकता है कि Rajiv Gandhi National Institute of Intellectual Property Management कहाँ पर स्थित है, तो वो भी आपको याद रखना। Rajiv Gandhi National Institute of IPM की बात करेंगे तो वो भी आपका नागपुर के अंदर स्थित है। तो नागपुर से आपको दो बातें याद रखनी है, Rajiv Gandhi National Institute of Information Property Management और इंडियन और साथ में याद रखना है पेटेंट इंफॉर्मेशन सिस्टम दोनों ही कहाँ पे है, नागपुर के अंदर स्थित है। डिजाइन ऑफिस की बात करेंगे तो डिजाइन ऑफिस आपका पेटेंट के अंदर ही आता है, तो डिजाइन ऑफिस की बात करेंगे वो आपका कोलकाता के अंदर स्थित है, ये आपको याद रखना है। इसके अलावा बात करेंगे एक चीज़ इंपॉर्टेंट चीज़ आती है पेटेंट के अंदर, सी जी सी जी पी डी टी एम ये आता है। इसका मुख्यालय वो आपका स्थित है, आपका मुंबई के अंदर स्थित है। आप सभी को कहीं से भी उठा के इसकी फुल फॉर्म हमें कमेंट सेक्शन के अंदर बता देनी है। सी जी डी पी टी एम है, ये आपका क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आ सकता है और इसकी फुल फॉर्म आपको कमेंट करके बतानी है, जो आप हमें कमेंट करके अंदर बता सकते हैं। इसके अलावा जो क्वेश्चन पेटेंट पे और पूछे गए वो ये पूछे गए थे कि पेटेंट किसमें प्रकाशित होते हैं, तो पेटेंट भारत के राजपत्र के भाग तीन में प्रकाशित होते हैं। तो जितने भी पेटेंट होते हैं वो कहाँ कहाँ प्रकाशित होते हैं, भारत के राजपत्र के भाग तीन के अंदर ये सारे के सारे प्रकाशित होते हैं। तो पेटेंट के ऊपर जो मैक्सिमम क्वेश्चन बन सकते हैं उनको हमने कवर करने की कोशिश की है, और क्वेश्चन बन सकते हैं और चीज़ें हैं आपके माइंड में तो हमें कमेंट करके बता सकते हैं। अगले क्वेश्चन के ऊपर बात करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है कि which is not an open source software. आपके सामने सवाल दे रखा है कि निम्न में से ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर कौन सा नहीं है। देखो क्वेश्चन देखने में ईजी लगता है लेकिन क्वेश्चन बड़ा खतरनाक है और आपको कंफ्यूज कर सकता है, लेकिन क्वेश्चन के अंदर जो ऑप्शन डाले गए उनके हिसाब से सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर कर सकते हैं। तो राइट आंसर की बात करेंगे, राइट आंसर आपका विंडोज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? राइट आंसर आपका हो जाएगा विंडोज हो जाएगा। अब डी स्पेस की बात करो, चाहे ग्रीन स्टोन की बात करो, चाहे कोहा की बात करो, तीनों की तीनों आपके क्या हो जाएंगे, आपके ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हो जाएंगे। और विंडो की बात करेंगे तो विंडो आपका क्या है, ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर नहीं है, ये आपको स्पेशली याद रखना है। अब बात हो गई यहाँ पे, जब बात करते हैं इसके अंदर और रिगार्डिंग और कौन-कौन से क्वेश्चन बन सकते हैं जिनके ऊपर अपन चर्चा कर लेते हैं। तो इनके ऊपर हम बात करेंगे तो सीधी सीधी अपनी बात हो जाएगी कि डी स्पेस की बात करेंगे। सबसे पहले ऑप्शन में दे रखा है डी स्पेस दोस्तों, तो डी स्पेस के ऊपर बात करूंगा दोस्तों। तो डी स्पेस को कौन बनाता है, डी स्पेस को बनाता है H P and M I T labs. आपको एच पी और एम I T की फुल फॉर्म अगर आती है तो हमें कमेंट करके बता सकते हो। ये भी क्या है, एक तरह से आपका ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। उसके बाद में जो सेकंड ऑप्शन दोस्तों दे रखा है वो आपका दे रखा है कोहा दे रखा है। तो कोहा कौन बनाता है, कोहा को बनाती है कपिटो कम्युनिकेशन, ये बनाती है, ठीक है, कटिबो कम्युनिकेशन बनाती है। ये भी ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है और ये पर्ल भाषा के अंदर लिखा गया है। इसके बारे में आपको इतना याद रखना है। फिर अगले ऑप्शन के ऊपर चर्चा करते हैं। अगला ऑप्शन दे रखा है आपका ग्रीन स्टोन दे रखा है दोस्तों। तो ग्रीन स्टोन की बात करेंगे दोस्तों तो ग्रीन स्टोन बनाती है यूनिवर्सिटी ऑफ वाइटे को अठारह सौ उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंदर इसको बनाया गया था। तो ये भी आपका क्या एक तरह से ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। अब दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट बात करेंगे, इसके अलावा बात करेंगे जब आपकी ग्रीन स्टोन की बात की तो ग्रीन स्टोन से आप एवरग्रीन ऑफ याद रख लेना, तो एवरग्रीन याद रख लेना, ये आपको याद रखना, ये भी आपका ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है और ये आपका क्या है, लाइनक्स बेस्ड है और इसका निर्माण यूएसए के अंदर किया गया है। तो मुख्य मुख्य बातें आपको याद रखना है, जिनमें से सबसे लेटेस्ट है वो आपका एवरग्रीन है, इसको आपको याद रखना है।
अगले क्वेश्चन के ऊपर चर्चा करते हैं दोस्तों, तो ये तो अपने ओपन सोर्स की बात हो गई। अब एग्जाम के अंदर इस टाइप का अगर क्वेश्चन वापस रिपीट हो गया तो आपको मुख्य मुख्य जो याद रखना है ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर वो याद रखने हैं। मुख्य मुख्य बात करेंगे तो डी स्पेस आपका ओपन सोर्स है, ग्रीन स्टोन है, न्यू जेन लिब है, कोहा है, C D S I S S है, एवरग्रीन है, ई ग्रंथालय है और ए बी सी डी है। ये सारे के सारे सॉफ्टवेयर क्या आपके ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर हैं। जैसे अपन ई ग्रंथालय की बात करेंगे तो ई ग्रंथालय को बनाती है एन आई सी। कौन बनाता है इसको? एन आई सी बनाती है। इसके अलावा याद रख लेंगे C D S I S S के ऊपर अपन चर्चा बाद में करेंगे। तो इन सारे के सारे सॉफ्टवेयर हैं, चाहे डी स्पेस की बात करेंगे, ग्रीन स्टोन की बात करेंगे, न्यू जेन लिब की बात करेंगे, Koha, C D S I S S, evergreen और ए बी सी डी की बात करेंगे, ये सारे के सारे सॉफ्टवेयर के आपके ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर है। तो ओपन सोर्स सॉफ्टवेयर की लिस्ट है, इसको आपको याद रख लेना। अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है तो आप इसको आसानी से आप कर पाओगे। इसके अलावा बात करेंगे इसके अंदर, इसके अलावा याद रखना ई प्रिंट के बारे में बात करना। अगर ई प्रिंट एग्जाम के अंदर आ जाए तो ई प्रिंट की सीधी सीधी आपको लाइन याद रखनी है, यूनिवर्सिटी ऑफ साउथैम्पटन, और इसके बाद में याद रखना ओपन रिपोजिटरी सॉफ्टवेयर। ये सवाल आरपीएससी के अंदर पूछा गया था, ई प्रिंट से क्वेश्चन आया था। ई प्रिंट क्या है? ओपन, ओपन भी है और रिपोजिटरी भी है। कुल मिलाकर ओपन रिपोजिटरी सॉफ्टवेयर है आपका ई प्रिंट है, ये आपको याद रखना है। तो मुख्य मुख्य बारे में सॉफ्टवेयर के बारे में हो गई। अगला क्वेश्चन की बात करेंगे दोस्तों, अगला क्वेश्चन है C D S I S S. C D S I S S was developed by, C D S I S S किसने विकसित किया? तो करेक्ट आंसर की बात करेंगे दोस्तों, करेक्ट आंसर के अंदर बात करेंगे तो लिप्सिस, यूजीसी, इन्फ्लिपनेट और यूनेस्को दे रखा है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका, हो जाएगा यूनेस्को, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब इसके ऊपर बात कर लेते हैं C D S I S S के ऊपर अपन थोड़ी चर्चा कर लेते हैं। तो C D S I S S को कब डिजाइन किया गया था? 1970 के मध्य में इसको डिजाइन किया गया था। 1970 के मध्य में इसको डिजाइन किया गया था। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन जेनेवा में इसको डिजाइन किया गया था। और उन्नीस सौ पिचासी के अंदर, कब? उन्नीस सौ पिचासी के अंदर इसको एम एस डोस के लिए प्रस्तुत किया गया था। M S DOS operating system जो आई बी एम पी सी के रूप के ऊपर चलता था, उसके लिए उन्नीस सौ पिचासी में इसको प्रस्तुत किया गया था। किसके द्वारा प्रस्तुत किया गया था? यूनेस्को के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। कौन सी लैंग्वेज में बना था? पास्कल लैंग्वेज के अंदर इसको लिखा गया था। तो याद रखना उन्नीस सौ सत्तर के मध्य में डिजाइन किया गया था। इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन के हेडक्वार्टर के अंदर इसको डिजाइन किया गया था, जेनेवा की याद रखना। और इसके साथ साथ में इसको याद रखना, यूनेस्को ने इसको उन्नीस सौ पिचासी के अंदर एम एस डोस किसके ऊपर? एम एस डोस के ऊपर प्रस्तुत किया गया था। एम एस डोस जो आई बी एम पी सी के ऊपर चलता था। उसके बाद में क्या होता है, उसके बाद में क्या होता है, सन उन्नीस सौ पचानवे के अंदर इसका विंडो वर्जन निकाला जाता है, जिसका क्वेश्चन आरपीएससी सेकंड ग्रेड में पूछा गया था। इसी का विंडो वर्जन निकाला गया और जिसका नाम रखा गया था विनसिस रखा गया था। दोस्तों इसका नाम क्या रखा गया था?
विंसिस जिसका नाम रखा गया था। तो याद रखना 1970 डिजाइन किया गया, उन्नीस के अंदर इसको प्रस्तुत किया गया, एम एस डोस के लिए प्रस्तुत किया गया था, पास्कल लैंग्वेज रखी गई थी, यूनेस्को के द्वारा प्रस्तुत किया गया था। और इसके बारे में याद रखना उन्नीस के अंदर इसको विंडो के लिए प्रस्तुत किया गया, जिसका नाम रखा गया विंसिस रखा गया था। तो एम एस डोस वाले का तो याद रखना, C D S I S S याद रखना, और विंडो के लिए प्रस्तुत किया गया उसका विंसिस आपको याद रखना है। और कब किया गया था ये आपका उन्नीस सौ पिचासी में इसको प्रस्तुत किया गया था एम एस डोस के लिए, और विंडो के लिए किया गया था उन्नीस सौ पिचानवे के अंदर। इसका जो सन, इसके लिए इंडिया के अंदर बात करेंगे, इसके अंदर बात करेंगे C D S I S S के ऊपर, तो संजय का नाम आता है। संजय क्या है, इसका क्या बोलते हैं, इसका थोड़ा संशोधित रूप है। तो इस संजय की बात करेंगे तो संजय कब आया था, उन्नीस सौ बानवे के अंदर आया था। कौन लेकर आया था, डेसीडॉक प्लस निषाद इसको लेकर आई थी। कौन लेकर आया था, डेसीडॉक प्लस निषाद लेकर आई थी। निषाद जन इसका क्या करती है, इसकी मार्केटिंग का काम करती है। क्या करती है निषाद, इसकी मार्केटिंग का काम करती है। तो बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं इन सॉफ्टवेयर से। अब C D S I S S से मैक्सिमम यही बातें पूछी जा सकती है, तो यही बातें याद रखनी है। इसके अलावा इसकी फुल फॉर्म बड़ी इंपॉर्टेंट है जो पूछी गई थी, इसके ऊपर चर्चा पिछले वीडियो में अपन कर चुके हैं, तो वो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। तो अपने तीन इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो गए। अगले क्वेश्चन के ऊपर चर्चा करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन अपना दे रखा है कि अगला क्वेश्चन दे रखा है कि रूटिंग ऑफ पीरियोडिकल्स एक प्रकार की है। ये रूटिंग्स ऑफ पीरियोडिकल्स क्या दोस्तों, इसके ऊपर चर्चा करते हैं। दोस्तों रूटिंग ऑफ पीरियोडिकल्स की बात करेंगे तो इसके अंदर आपके चार ऑप्शन दे रखे हैं रूटिंग्स ऑफ पीरियोडिकल्स के अंदर, C S, I S R, S D I और संदर्भ सेवा। तो करेक्ट आंसर की बात करेंगे तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा सी एस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सी एस यानी करंट अवेयरनेस सर्विस, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब सी एस के अंदर आपको आपको क्वेश्चन में पूछा गया रूटिंग ऑफ पीरियोडिकल्स। अब सिमिलर क्वेश्चन और कौन से पूछे जाते हैं उनके ऊपर चर्चा करेंगे। तो सी एस की जो मुख्य मुख्य विधियां हैं वो आपको याद रखनी है। अब जो रूटिंग ऑफ पीरियोडिकल्स भी क्या एक तरह से सी एस प्रदान करने की विधि है। तो और कौन कौन सी विधियां हैं उनके ऊपर चर्चा कर लेते हैं कि क्वेश्चन कहीं से भी घुमा के पूछा जा सकता है। तो सी एस प्रदान करने की जो मुख्य मुख्य विधियां हैं वो आपकी है टेलीफोन द्वारा प्रलेखों की उपलब्धता की जानकारी देना, रूटिंग ऑफ पीरियोडिकल मतलब होता है पत्रिकाओं का क्रमानुसार वितरण करना, या फिर बात करें प्रलेखों का पुस्तकालय में प्रदर्शन हो जाएगा, इंडेक्स का निर्माण करना या एब्स्ट्रैक्ट का निर्माण करना, और उन सभी व्यक्तियों तक सूचनाएं भेजना जहां उनकी आवश्यकता हो। तो ये सारी की सारी विधियां हैं या चीज़ें किसके अंदर काउंट की जाएगी, सी एस के अंदर ये काउंट की जाएंगी। मुख्य जो स्टैंडर्ड डेफिनेशन जो रखी गई है सी एस की वो रखी गई है नवीनतम साहित्य की सूचना शोधकर्ताओं तक पहुंचाने का प्रयास करना किस में आ जाएगा, वैज्ञानिकों मतलब शोधकर्ताओं तक पहुंचाने की बात की जाएगी तो वो किस में आ जाएगा, वो आपका आ जाएगा सी एस के अंदर आ जाएगा। तो सी एस के ऊपर जो मुख्य मुख्य बातें आपको याद रखनी है, सी एस का जो संशोधित रूप वो एस टी I होता है, लेकिन सी एस के भी क्वेश्चन बनते हैं, सामूहिक जागरूकता सेवा कहते हैं या करंट अवेयरनेस सर्विस कहते हैं, उसके बारे में आपको मुख्य मुख्य बातें याद रखनी है।
और किस किस तरह से अपन सी एस प्रदान कर सकते हैं वो पूछा जाता है। तो इसके अंदर आपको याद रखना मेथड के अंदर मीटिंग के माध्यम से, सेमिनार के माध्यम से, सम्मेलन के माध्यम से। मीटिंग, सेमिनार और सम्मेलन, ये बातें भी आपको याद रखना। और तीन स्तर पर ये सी एस प्रदान की जाती है। तीन स्तर कौन कौन से हो जाते हैं? तीन स्तर की बात करेंगे तो एक तो आपका हो जाता है लोकल या स्थानीय स्तर हो जाता है, फिर बात हो जाती है सेकंड आपका राष्ट्रीय स्तर हो जाता है, तीसरा आपका हो जाता है अंतर्राष्ट्रीय स्तर। यानी कुल मिलाकर सी एस तीन स्तर के ऊपर प्रदान की जाती है। सेमिनार, मीटिंग, सम्मेलन के माध्यम से प्रदान की जा सकती है, टेलीफोन के द्वारा प्रदान की जा सकती है, पत्रिकाओं के क्रमानुसार वितरण, इसे रूटिंग ऑफ पीरियोडिकल्स कह सकते हैं, प्रलेखों का पुस्तकालय में प्रदर्शन के माध्यम से, इंडेक्स या एब्स्ट्रैक्ट के माध्यम से, इस, इस सभी माध्यमों से क्या की जा सकती है, सी एस प्रदान की जा सकती है। तो ये सारी की सारी बातें आपको सी एस के अंदर आपको याद रखनी है जो एग्जाम में आ सकती हैं। फिर अगले क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं। अगला क्वेश्चन आपका दे रखा है कि Fodor's guide to India, Fodor's guide to India क्या है? तो दोस्तों इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर आपका हो जाएगा वो आपका हो जाएगा पर्यटक निर्देशिका है या ट्रेवल गाइड, इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों भारत का मानचित्र नहीं हो सकता क्योंकि भारत का मानचित्र नहीं है और ना ही एक गजेटियर है। अब बात करते हैं इसके अंदर बात करते हैं इसका क्वेश्चन का राइट आंसर तो आपका हो गया ट्रेवल गाइड। अब इसके ऊपर थोड़ी चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। तो चर्चा अपन करेंगे तो यहाँ पे जो चीज़ें निकल के आ जाएगी तो यहाँ पे अपन बात कर लेते हैं इसके अंदर, तो राइट आंसर तो आपका हो जाएगा पर्यटक निर्देशिका है, ट्रेवल गाइड, इसका राइट आंसर एकदम हो जाएगा। अब देखो ये क्वेश्चन क्या सारा का सारा कंफ्यूज करने वाला है, क्योंकि जो फोडोर्स गाइड होती है उसके अंदर आपके उसके अंदर मानचित्र भी होते हैं, क्या होता है उसके अंदर मैप्स भी होते हैं, मैप्स क्या होता है रीजनल मैप्स होते हैं, ठीक है। और उसके साथ में क्या होता है ये सारे के सारे क्या क्वेश्चन कंफ्यूज करने वाले हैं, लेकिन जो एक्यूरेट आंसर बैठेगा ना इस क्वेश्चन का वो ट्रेवल गाइड होगा। अब क्वेश्चन एग्जाम के अंदर और किस किस क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो फोडोर्स गाइड टू इंडिया है, इसके जैसी और कौन कौन सी किताबें हैं उनके ऊपर बात कर लेते हैं, तो इनके ऊपर आपको याद रखना। एक तो आपकी हो गई फोडोर्स गाइड टू इंडिया हो गई, फोडोर्स गाइड टू इंडिया है, इसके अंदर क्या क्या होता है, मैप होते हैं और इसके अंदर क्या होता है एक तरह से हैंडबुक का काम करती है। तो क्वेश्चन आपको याद रखना, ये एक हैंडबुक की तरह कार्य करती है, रीजनल मैप होते हैं और लोकल सिटीज़ के प्लान होते हैं। इसके अलावा और कौन कौन से नाम थे इसके, फोडोर्स इंडिया नाम से भी आती है कई बार, कई बार फोडोर्स इसेंशियल इंडिया के नाम से भी आती है और इस कई तरीके से आ सकती है। यानी कुल मिला के भारत की संस्कृति है, भारत के दर्शनीय स्थलें हैं और पर्यटक स्थलों के बारे में जानकारी देने का कार्य करती है। इसकी जो आवृत्ति की बात करेंगे तो आवृत्ति इसकी एनुअल है, यानी इसकी वार्षिक आवृत्ति है, ये आपको याद रखना है, ठीक है। तो पब्लिशर भी इसके बार बार चेंज होते रहते हैं, तो ये आपको मुख्य रूप से इनके नाम याद रखना, Fodor's guide to India, Fodor's India, Fodor's essential India, ये सारे के सारे नाम क्या हैं, ट्रेवल गाइड के नाम है। इसके अलावा जो इंपॉर्टेंट ट्रेवल गाइड का क्वेश्चन इस बार पूछा जा सकता है वो आपको याद रखना है, मुरे हैंडबुक फॉर ट्रेवल्स, ये इंपॉर्टेंट ट्रेवल गाइड है जो फोडोर्स गाइड के के बराबर वेटेज रखती है इसका क्वेश्चन, तो इसका भी क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आ सकता है। और भारत सरकार की अगर ट्रेवल गाइड पूछे तो आपको याद रखना है tourist guide to India. Tourist guide India है, ये भारत सरकार की ऑफिशियल है, जिसका पर्यटन, भारत का पर्यटन मंत्रालय क्या करता है, उसका प्रकाशन करता है। तो भारत सरकार की जो पर्यटक निदेशिका की बात करें उसका नाम याद रखना टूरिस्ट गाइड टू इंडिया, ये आपका नाम उसका याद रखना है। तो ट्रेवल गाइड से यही क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं जो मुख्य मुख्य हैं, इन सभी को आपको ध्यान में रखना है। अगले क्वेश्चन के ऊपर चर्चा कर लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है कि ग्लोसरी, लेक्सिकन, थिसोरस, वोकेबलरी ये सब किसके लिए यूज होते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी शब्दकोश इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। यानी सारे के सारे शब्द हैं ये किसके लिए यूज में लिए जाते हैं, तो सारे के सारे शब्द किसके लिए यूज में लिए जा सकते हैं, सारे के सारे शब्द आपके डिक्शनरी के लिए यूज में लिए जा सकते हैं। तो अब इसके ऊपर चर्चा कर लेते हैं, थोड़ी सी अपन बात करेंगे इसके ऊपर। तो सबसे पहले तीनों जो शब्द है उनका अपने को मतलब पता होना चाहिए। तो मतलब के ऊपर क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि ग्लोसरी क्या होती है, लेक्सिकन क्या होता है, थिसोरस क्या होते हैं। तो ग्लोसरी की बात करेंगे सबसे पहले तो, तो ग्लोसरी दोस्तों लेटिन भाषा का शब्द है, ये क्वेश्चन एग्जाम के अंदर आ सकता है। ग्लोसरी हम सबसे बना है और ग्लोसरी का मतलब क्या होता है, परिभाषिक शब्दावली होता है। ग्लोसरी का मतलब होता है परिभाषिक शब्दावली। इसी तरह से लेक्सिकन की बात करेंगे दोस्तों तो लेक्सिकन क्या करता है, लेक्सिकन आपका लेक्सिकन फिर ग्रीक भाषा का शब्द हो जाता है और ये क्या करता है, लेक्सिकन से बनती है लेक्सिकोलॉजी, और लेक्सिकोलॉजी में क्या होता है, शब्दों की उत्पत्ति या अर्थों का अध्ययन किया जाता है। फिर सिमिलर बात बनता है अपना थिसोरस बनता है। थिसोरस की बात करेंगे, थिसोरस भी ग्रीक भाषा का शब्द है और इसका मतलब होता है पर्याय कोश। इसका मतलब क्या होता है, पर्याय, पर्याय कोश है। और याद रखना थिसोरस किसके द्वारा दिया गया था, सबसे पहले पीएम रोजेट के द्वारा दिया गया था। पीएम रोजेट के द्वारा कब दिया गया था ये आपको कमेंट करके बताना। तो तीनों का अलग अलग मतलब है, यानी कुल मिला के ग्लोसरी की बात करेंगे दोस्तों तो ग्लोसरी का मतलब होता है परिभाषिक शब्दावली। लेक्सिकन का के अंदर क्या होता है, ले, लेक्सिकन के अंदर शब्दों की उत्पत्ति या अर्थों के बारे में जानकारी होती है। और थिसोरस के बारे में बात करेंगे, थिसोरस क्या होता है, पर्याय कोश कह सकते हैं और यह शब्दों का संग्रह उसके अंदर कह सकते हैं। तो मुख्य क्वेश्चन बनेंगे इनके ऊपर, भाषा से क्वेश्चन बन सकते हैं। क्वेश्चन बन सकता है कि थिसोरस किस भाषा का शब्द है, लेक्सिकन किस भाषा का शब्द है और ग्लोसरी किस भाषा का शब्द है। तो लेक्सिकन और थिसोरस दोनों ग्रीक भाषा के शब्द हैं और ग्लोसरी आपका लैटिन भाषा का शब्द है। ये आपको मुख्य रूप से याद रखना है। फिर अपन चर्चा करते हैं अगले क्वेश्चन पे चर्चा करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन आपके सामने दे रखा है कि चयनित सूचना प्रसार सेवा एसडीआई की अवधारणा किसने प्रस्तुत की थी। एसडीआई की अवधारणा किसने प्रस्तुत की थी, तो करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा एचपी लुहान हो जाएगा। दोस्तों क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा एचपी लुहान हो जाएगा। अब इसके ऊपर बात करेंगे, एसडीआई के ऊपर बात करेंगे दोस्तों, तो देखो करंट अवेयरनेस सर्विस के ऊपर आपने बहुत सारी बातें कर ली। अब करंट अवेयरनेस सर्विस का ही क्या है, एक तरह से ये भाग है, तो आपको याद रखना एसडीआई, एसडीआई की फुल फॉर्म याद रखनी एग्जाम के हिसाब से, जो आपकी हो जाएगी चयनित सूचना प्रसार सेवा।
और चयनित सूचना प्रसार सेवा हो जाएगी और इसका एस की फुल फॉर्म हो जाएगी। या इंग्लिश में याद रखना सेलेक्टिव डिसेमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन हो जाएगी, ये आपको याद रखना है। और एस से आपको मुख्य मुख्य बातें याद रखनी, क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। तो एस को क्या क्या बोल सकते हैं, चयनित सूचना प्रसार सेवा भी बोल सकते हैं, व्यक्ति परक जागरूकता सेवा भी बोल सकते हैं। देखो सी एस को बोला जाता है सामूहिक जागरूकता सेवा, और जब बात आती है व्यक्तिपरक जाग व्यक्तिपरक जागरूकता सेवा की तो आपको याद रखना है, तो आपका एस डी I हो जाएगा। कब दी गई थी? एच पी लुहान के द्वारा पहले अवधारणा प्रस्तुत की गई थी उन्नीस सौ अट्ठावन में, और पहली बार इसको कंप्यूटर आधारित प्रस्तुत किया गया था उन्नीस सौ इकसठ में। उन्नीस सौ इकसठ में क्या हुआ था, ये एच पी लोहान किससे जुड़े हुए थे? एच पी लोहान आई बी एम से जुड़े हुए थे, तो इन्होंने कंप्यूटर आधारित एस डी I को क्या किया था, तैयार किया था। और कुल मिलाकर क्या है, एक मशीन आधारित सूचना सेवा है जिसके अंदर कितने चरण होते हैं, जिसके अंदर मुख्य मुख्य चरण है वो आपको याद रखना है, सात इसके मुख्य मुख्य चरण होते हैं जो याद रखना है। और इसकी एक डेफिनेशन बनती है, देखो अपने एस डी I की डेफिनेशन क्या करती है, शोधकर्ताओं तक उनकी साहित्य की जान उपलब्धता की जानकारी दिलाना। लेकिन इसके अंदर आपको याद रखना है कि ये सेवा उसी को मिलेगी जिसको इसकी आवश्यकता है। यानी जब सूचना विस्फोट की बात आ जाती है, फिर सूचनाएं बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, तो सेलेक्टेड इन्फॉर्मेशन यूजर को प्रोवाइड करना वो एस डी I के अंदर आता है। यानी कुल मिलाकर उसी को मिलेगी सूचना जिसको उसकी आवश्यकता होगी। तो ऐसा क्वेश्चन एग्जाम में है तो आपको एस डी I करके आना है, ये आपको याद रखना है। अब एस डी I से क्वेश्चन पूछे जाएंगे इनके स्टेप से, इनके चरणों के बारे में। तो स्टेप से क्वेश्चन आपके डायरेक्टली सारे स्टेप नहीं पूछेगा, वो सीधा क्वेश्चन पूछ सकता है कि पाठक प्रोफाइल किसका हिस्सा है, तो पाठक प्रोफाइल किसका हिस्सा है, प्रलेख प्रोफाइल किसका हिस्सा है, प्रोफाइल मिलान किसका हिस्सा है, नोटिफिकेशन भेजना, फीडबैक देना, प्रोफाइल का समायोजन, पाठक की इच्छा का समाधान, ये सारे के सारे स्टेप से क्वेश्चन पूछेगा वो। तो मुख्य मुख्य क्वेश्चन जो पूछता है वो याद रखना, फीडबैक मैकेनिज्म, नोटिफिकेशन, पाठक प्रोफाइल, यूजर प्रोफाइल, इन चार से क्वेश्चन पूछता है। तो सातों के सातों स्टेप के आपको नाम रट लेने हैं और सातों स्टेप से क्या डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। इसको इंडिविजुअल सर्विस भी कह सकते हैं और पर्सनलाइज सर्विस भी इसको कहा जा सकता है। तो मुख्य मुख्य रूप से याद रखना S D I, H P Luhan, सात चरण हैं, सात चरण में कौन कौन से चरण है वो याद रखना। इंडिविजुअल बोल सकते हैं, पर्सनल बोल सकते हैं, मशीन आधारित बोल सकते हैं। सारे के सारे क्वेश्चन, इससे ज़्यादा बाहर क्वेश्चन एग्जाम में नहीं पूछे जाएंगे। दोस्तों समय अभाव की वजह से सारी की सारी चीज़ें नहीं क्लियर कर पा रहे हैं, सारी लाइव क्लासेस भी अपनी नहीं चल पा रही, लेकिन जल्द ही कोशिश की जाएगी कि लाइव क्लासेस भी लाई जाएगी और इसको भी कंटिन्यू किया जाएगा। तो चीज़ें शुरू की जाएगी, मेरी ओर से भरपूर कोशिश की जाएगी। सेशन बनाने में काफ़ी लेट हुआ हूँ क्योंकि बहुत सारा काम लॉकडाउन के आफ्टर लॉकडाउन।